अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स ऑफ grade 8। हमारा न्यू चैप्टर जो स्टार्ट हो रहा है यूनिट फोर में, वो है यहाँ पर आपकी बुक में chapter number five, solution acid bases and salt. ठीक है, इसका पेज नंबर है सेवेंटी वन। सबसे पहले इस लेसन में जो फर्स्ट यहाँ पर आपको टर्म नज़र आ रही है, इसे हम कहते हैं सॉल्यूशन। सबसे पहले देखेंगे कि सॉल्यूशन हो, होता क्या है। Solution is a homogeneous mixture of solute and solvent. ठीक है, सॉल्यूशन क्या है? सॉल्यूट और सॉल्वेंट का एक कंप्लीट होमोजीनियस मिक्सचर है। ठीक है, होमोजीनियस मिक्सचर का क्या मतलब समझ में आ रहा है? होमोजीनियस मिक्सचर का मतलब ये समझ में आ रहा है कि जब भी हम दो मटेरियल्स को या दो सॉल्यूट और सॉल्वेंट को जब मिक्स करते हैं आपस में, तो वो आपस में पूरी तरह से मिक्स हो जाते हैं, यूनिफॉर्मली मिक्स हो जाते हैं। यानी नीचे की तरफ ऊपर की तरफ जब हम इसको स्टेयर करते हैं तो पूरा सॉल्यूशन जो है वो यूनिफॉर्मली एक साथ यकजान हो जाता है। ठीक है, तो वो हमें एक ही सॉल्यूशन नज़र आता है जिसे हम कहते हैं होमोजीनियस मिक्सचर। ठीक है, अब यहाँ पर सॉल्यूशन होता क्या है? ठीक है, सबसे पहले आपको ये एक्सप्लेन कर दूँ कि सॉल्यूशन में दो तरह के आ, हम यूज़ करते हैं सब्सटेंसेस। एक होता है सॉल्यूट और एक होता है, यहाँ देखें लिखा हुआ है सॉल्वेंट। सॉल्यूट क्या होता है? सॉल्यूट वो सब्सटेंस होता है जो कम मिकदार में जो है किसी भी सॉल्यूशन में डाला जाता है। ठीक है, और सॉल्वेंट क्या होता है? सॉल्वेंट वो मिक्स सब्सटेंस होता है जो ज़्यादा मिकदार में सॉल्यूशन में प्रेजेंट होता है। ठीक है, मोस्टली जब हम कोई सॉल्यूशन बनाते हैं तो वाटर ही जो है वो मोस्टली सॉल्वेंट होता है। ठीक है, और जो भी हम दूसरा सब्सटेंस डालते हैं वो कम क्वांटिटी में डालते हैं तो वो सॉल्यूट होता है। जब सॉल्यूट और सॉल्वेंट को हम मिक्स करते हैं तो हमें सॉल्यूशन मिलता है। ठीक है, अच्छा, अब इसके बाद ये वर्ड जो यहाँ आ रहा है एक्वस सॉल्यूशन, इसका क्या मतलब है? एक्वा एक्वा मीन्स वाटर। तो ऐसे सारे सॉल्यूशन जिसमें सॉल्वेंट जो है वो वाटर हो, ठीक है, एक्वस सॉल्यूशन का मतलब होता है ऐसे सारे सॉल्यूशन जिनमें सॉल्वेंट वाटर हो, उस सॉल्यूशंस को हम एक्वस सॉल्यूशन कहते हैं। उससे बनने वाले सॉल्यूशंस को एक्वस सॉल्यूशन कहा जाता है। Is that clear? ठीक है, अब यहाँ पर हमारे पास कुछ एग्जांपल्स दी हुई हैं, कुछ कॉमन सॉल्यूशंस की एग्जांपल हैं जो हम घर में भी प्रिपेयर कर सकते हैं, जैसे शुगर इन वाटर। ठीक है, अगर हम चीनी को कम मिकदार में पानी में मिलाएं, मिक्स करें, स्टेयर करें तो शुगर वाटर बन जाता है, मीठा पानी, यानी आप देख लो शुगर वाटर बनता है, तो वो सॉल्यूशन होता है शुगर इन वाटर सॉल्यूशन। ठीक है, विनेगर इन वाटर, सिरके को पानी में मिलाया जाता है तो एसिडिक एसिड बन जाता है। सॉफ्ट ड्रिंक्स जो हम पीते हैं वो भी बहुत सारे दो तीन सब्सटेंसेस को मिक्स करके बनाई जाती है और इसमें भी जो है वो सॉल्वेंट वाटर ही होता है। ठीक है, स्लाविया, स्लेविया क्या होता है? हमारे मुंह में मौजूद थूक होती है जो किससे बनती है? वाटर और एंजाइम से मिलकर बनती है। ठीक है।
टिंचर ऑफ आयोडीन, इसमें जो है ये आयोडीन टिंचर क्या होता है, स्प्रिट होता है। इसमें वन परसेंट सॉल्यूशन जो है उसमें कुछ मिकदार आयोडीन की होती है। ये सारी एग्जांपल्स जो हैं वो आपको सॉल्यूशंस की बताई हुई हैं। वो कॉमन सॉल्यूशन सॉल्ट वाटर जो हम मोस्टली जो है वो गागल वगैरह करने के लिए इस्तेमाल करते हैं, यानी नमक वाला पानी, ये भी जो है एग्जाम्पल है सॉल्यूशंस की। अच्छा, अब हमारे पास स्टूडेंट्स मैं आपको ये एक्सप्लेन करूं कि सॉल्यूशन की कितनी टाइप्स होती हैं हमारे पास, ठीक है। सॉल्यूशन की हमारे पास दो टाइप्स होती हैं। यहाँ पर देखें मैंने इस तरह से इसको लिखा है। सॉल्यूशन बनता कैसे है, solute plus solvent is equals to solution. अच्छा, सॉल्यूशन की हमारे पास दो तरह के हमारे पास सॉल्यूशन होते हैं। एक होता है सेचुरेटेड सॉल्यूशन और एक होता है अनसेचुरेटेड सॉल्यूशन, ठीक है। सबसे पहले मैं आपको एक्सप्लेन करूंगी अनसेचुरेटेड सॉल्यूशन क्या होता है। अनसेचुरेटेड सॉल्यूशन वो होता है कि आप देखें यहाँ पर एग्जांपल ली है मैंने, एक बीकर ले लिया है, उसमें इतना वाटर ले लिया, ठीक है, ये वाटर ले लिया और अब इस स्पून से मैं इसके अंदर सॉल्यूट ऐड करती जा रही हूँ। ये क्या है, ये हमारे पास सॉल्वेंट है, ठीक है, ये हमारे पास सॉल्वेंट है और जो हम इस स्पून से ऐड कर रहे हैं वो हमारे पास है सॉल्यूट, ठीक है। जब हम इसको ऐड करेंगे स्पून से, तो ऐड करने के बाद जब हम इसको स्टेयर करेंगे तो ये कम्प्लीटली मिक्स हो जाएगा, ये सॉल्यूट इसमें मिक्स हो जाएगा, ठीक है। तो ये कौन सा सॉल्यूशन होगा, सेचुरेटेड सॉल्यूशन होगा, जिसमें एक पर्टिकुलर क्वांटिटी में सॉल्यूट ऐड किया जाएगा, उससे ज़्यादा ऐड नहीं किया जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पर आ रहा है सेचुरेटेड सॉल्यूशन। सेचुरेटेड सॉल्यूशन क्या होता है कि ऐसा सॉल्यूशन होता है जिसमें आप सॉल्यूट डाल रहे हो, वो सॉल्यूट इस सॉल्वेंट में मिक्स होता जा रहा है। अब सेचुरेटेड सॉल्यूशन में एक ऐसा पॉइंट भी आता है कि जब आप सॉल्यूट डालते जा रहे हैं, डालते जा रहे हैं, तो एक ऐसा पॉइंट आता है कि जब ये सॉल्यूट अब हल नहीं होता, ये जो है वो इस पर्टिकुलर कंटेनर की तह में रह जाता है, क्योंकि अब इस सॉल्वेंट के अंदर इतनी वो नहीं है कैपेसिटी कि इस सॉल्यूट को मज़ीद और ये डिज़ोल्व कर सके। तो इस पॉइंट को हम कहते हैं सैचुरेशन पॉइंट। कौन सा पॉइंट कहते हैं? सैचुरेशन पॉइंट कहते हैं, जिसमें जो है ये सॉल्यूट अब और मज़ीद इसमें हल ना हो सके, घुल ना सके, ठीक है। ऐसे सॉल्यूशंस को हम कहते हैं saturated solution. Is that clear students? Saturated solution and unsaturated solutions, ठीक है। अच्छा, अब आप अपने बुक का पेज टर्न करेंगे तो यहाँ पर आपको ये जो मैंने एग्जाम्पल आपको अभी एक्सप्लेन किए, देखें यहाँ लिखा हुआ, when a solvent can dissolve more solute in at a particular temperature the solution is called a unsaturated solution. यानी वो सॉल्यूशन जिसमें सॉल्यूट ऐड होता जाए और कम्प्लीटली मिक्स हो जाए, वो सॉल्यूशन होता है अनसेचुरेटेड सॉल्यूशन। अब अगर सॉल्वेंट में ये कैपेसिटी ना हो कि वो और ज़्यादा सॉल्यूट को ले सके या डिज़ोल्व कर सके, तो उस सॉल्यूशन को हम कहते हैं सेचुरेटेड सॉल्यूशन। और जो क्वांटिटी हम किसी भी सेचुरेटेड या अनसेचुरेटेड सॉल्यूशन में सॉल्यूट की डालते हैं।
ठीक है, जो क्वांटिटी हम सेचुरेटेड या अनसेचुरेटेड बनाने के लिए सॉल्यूट की डालते हैं, उस क्वांटिटी को कैलकुलेट जब किया जाता है तो उसको कहा जाता है सॉल्युबिलिटी ऑफ अ सॉल्यूट। देखें यहाँ पर इसकी डेफिनेशन लिखी हुई है, the quantity of the solute in solution, the quantity of the solute in the in the saturated solution is referred to as the solubility of solute. ठीक है, यानी किसी भी सॉल्यूशन में जो सॉल्यूट की क्वांटिटी होगी जो एक पर्टिकुलर वाटर अमाउंट में डिज़ोल्व हो सके, उसे हम कहते हैं सॉल्युबिलिटी ऑफ सॉल्यूट। ठीक है, देखिए यहाँ डिफाइन भी किया हुआ है इसको, solubility is defined as the quantity of solute, यानी सॉल्यूट कुछ भी हो सकता है, ये, अ, सॉल्ट भी हो सकता है, ये शुगर भी हो सकती है, डिज़ोल्व हो सके हंड्रेड ग्राम्स ऑफ सॉल्वेंट, यानी हंड्रेड ग्राम सॉल्वेंट में हम जितना सॉल्यूट ऐड करेंगे पर्टिकुलर टेम्परेचर पर, वो कैलकुलेशन जो है हमारे पास क्या होगी, वो इस पर्टिकुलर सॉल्यूशन की सॉल्युबिलिटी होगी। समझ में आ रही है बात आपको? अच्छा, अब यहाँ पर लिखा हुआ है एक word physical change. Physical change क्या होगा, जब भी हम कोई सॉल्यूशन बनाते हैं किसी भी दो सब्सटेंस को मिक्स करके, अगर हम सॉल्वेंट के अंदर सॉल्यूट डालते हैं तो आपको क्या होता हुआ नज़र आता है। ठीक है, अगर मैं एक ग्लास में, ये देखें, आ ग्लास ऑफ वाटर ले लिया मैंने, ठीक है, ये वाटर है, ग्लास में वाटर है, क्या है, वाटर है। ठीक है, अब इसके अंदर अगर मैं पर्टिकुलर अमाउंट डालूं सॉल्यूट का, ठीक है, किसका अमाउंट मैं डालूंगी, सॉल्यूट का। अब ये सॉल्यूट ज़रूरी नहीं है कि हमेशा ये सॉल्यूट जो है वो पाउडर फॉर्म में हो, ये लिक्विड फॉर्म में भी हो सकता है। ठीक है, अब जैसे आप शरबत की एग्जांपल ले लो, अगर मैं रूह अफ़ज़ा डालती हूँ लिक्विड फॉर्म में तो आपको इस वाटर का कलर चेंज होता हुआ नज़र आता है ना। जो चीज़ हम अपनी न-, आई से देख सकें, जो हमें फ़िज़िकली चेंज होती हुई नज़र आ रही है, यानी इसका कलर चेंज होगा, कुछ होगा, तो वो हमारा कहलाएगा फ़िज़िकल चेंज जो हमें उस वक्त होता हुआ नज़र आ रहा है। इसके बाद जो इसके अंदर चेंजिंग होगी और जो सब्सटेंस बन जाएगा वो केमिकल चेंज कहलाएगा। Clear? Physical change and chemical change. आ रही है बात समझ में आप लोगों को कि फ़िज़िकल चेंज क्या होता है और केमिकल चेंज क्या होता है। यहाँ पर इसकी पूरी एग्जाम्पल आपको दी हुई है, ठीक है। अच्छा, अब सैचुरेशन पॉइंट जो अभी मैंने आपको एक्सप्लेन किया, ये सैचुरेशन पॉइंट कब आता है, जब सॉल्यूट जो है वो सॉल्वेंट के अंदर डिज़ोल्व ना हो, ठीक है। तो इसको डिज़ोल्व करने के लिए एक तरीका ये भी है कि इस सैचुरेटेड सॉल्यूशन को हम अनसैचुरेटेड सॉल्यूशन कैसे बना सकते हैं कि अगर हम इसको हीट दें, ठीक है, ये देखें, अगर हम इसको हीट देंगे तो जैसे ही हम इसको हीट देंगे इसके छोटे-छोटे पार्टिकल्स वाटर में डिज़ोल्व हो जाएंगे और ये सैचुरेटेड सॉल्यूशन जो है वो अनसैचुरेटेड सॉल्यूशन में चेंज हो जाएगा। Is that clear?
ठीक है, ये बात यहाँ तक समझ में आ गई। अब जो है नेक्स्ट नेक्स्ट हमारा टॉपिक है क्रिस्टलाइजेशन। क्रिस्टलाइजेशन क्या होता है? क्रिस्टलाइजेशन ये होता है कि अब हमारे पास एक सॉल्यूशन कंप्लीट बन जाएगा। अब बनने के बाद दोबारा से इसको उसकी सॉलिड फॉर्म में लाने के लिए जो सारा प्रोसेस किया जाता है उसे हम क्रिस्टलाइजेशन का प्रोसेस कहते हैं। इससे जो है बहुत सारी इम्प्योरिटीज़ जो हैं आपकी किसी भी पर्टिकुलर सब्सटेंस से डिज़ोल्व होकर निकल जाती हैं, ठीक है। यहाँ पर आपको कॉपर सल्फेट, जिसे हम उर्दू में नीला तोदा कहते हैं, उसकी पूरी एग्जाम्पल दी हुई है, आप रीड करेंगी तो आपको बहुत अच्छे तरीके से समझ आ जाएगी, ठीक है। अच्छा, अब क्रिस्टल होता क्या है? क्रिस्टल एक ऐसा सॉलिड सब्सटेंस होता है जिसकी डेफिनेट ज्योमेट्रिकल शेप होती है, ठीक है। इस तरह से किसी भी क्रिस्टल की एक ज्योमेट्रिकल शेप होती है। जैसे आप अपने घर में अगर चीनी देख लें तो चीनी के दानों की कैसी शेप होती है, स्क्वायर स्क्वायर सी, तो इसीलिए हम उसे क्रिस्टलाइन शुगर कहते हैं। जो हम घर में शुगर यूज़ करते हैं ना, उसे हम क्रिस्टलाइन शुगर कहते हैं। क्यों कहते हैं? क्योंकि हर दाने का एक पर्टिकुलर डेफिनेट शेप होता है, ठीक है। A crystal has a fixed angles between its faces and the faces have sharply defined edges. देखें इसके जो एजेस हैं वो बहुत शार्पली डिफाइंड होते हैं, ठीक है। आगे का टॉपिक मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में एक्सप्लेन करूँगी, तो आप इस टॉपिक को हम कंटिन्यू करेंगे नेक्स्ट वीडियो में।